ना सैनिक, ना पेंशन, ना पैसा, ना नौकरी, बस उन्हें गुलाम बनाने की और उसके बीच में फॉर्म में जाति। आप जाति शब्द क्यों दिए? जाति शब्द को वापस लो।
आज Agnipath को लेकर के आज एग्जामिनेशन कंडक्ट किया जा रहा है पटना के कई इलाकों में।
देखिए, दो तीन बात समझने का प्रयास कीजिए। पहले तो आ, इनकी मंशा समझिए, ये इतने जल्दीबाजी क्या है? आप Agniveer कौन है? Agniveer एक बुद्ध राजा के हत्यारे का बेटा, और इसके पीछे क्या है? कई सारी आइडियोलॉजी को खत्म करने की पूरी तैयारी। पहले समझिए, Agniveer एक ऐसे शासक का बेटा जिसने बुद्ध राजा की हत्या की। फर्स्ट, सेकेंड, Agniveer के बारे में दूसरी बात समझिए, ये पूरा का पूरा कंप्लीट रूप से इस हिंदुस्तान के युवाओं के भीतर जो क्रांति है, जो जज्बात है, जो सेंटिमेंट है, जो इंसानियत के प्रति, समाज को बचाने, राष्ट्र को बचाने के प्रति उसके जज्बात को, उसके सेंटिमेंट को ख़त्म कर मुर्दा बना देना और अनसिक्योर्ड लाइफ करके ना सैनिक, ना पेंशन, ना पैसा, ना नौकरी, बस उन्हें गुलाम बनाने की। और गुलाम किसकी? एक तरफ भारत नाइजीरिया से नीचे चला गया, अदानी नंबर वन पे चला गया, तो गुलाम कॉरपोरेट का। और आज जो जितनी जल्दीबाजी है डर और खौफ के बीच, सबसे बड़ी बात है सीआरपीसी भी सेना के ही पदाधिकारी देखेंगे, डराने का काम कि कोई अब ले ही नहीं सकता, कर ही नहीं सकता, और उसके बीच में फॉर्म में जाति। आप जाति शब्द क्यों दिए? जाति शब्द को वापस लो। पहले से ही हिंदुस्तान के सेना में अत्यंत पिछड़ा दलित माइनॉरिटीज के भागीदारी नहीं के बराबर है, शून्य पर है। या तो लीक दो फॉर्म में कि अत्यंत पिछड़ा दलित और अल्पसंख्यक सैनिक में बहाल नहीं होंगे। ओबीसी की भी संख्या बहुत रेयर होती है इसमें। तो जो हालात है उसमें गंभीर साजिश है, आप इसको समझने का प्रयास करिए, नहीं तो इतनी जल्दीबाजी। और दूसरा अंतिम बात समझने का प्रयास कीजिए, भारत वर्ल्ड के सबसे ज्यादा बेरोजगारी में हम हैं और इंडिया में बिहार तीसरे नंबर पर। भारत की बेरोजगारी, इस पर कोई चर्चा नहीं होती है सिवाय हिंदू मुसलमान।